नमस्कार, आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं International Union for Conservation of Nature. जैसा कि नाम से ही प्रतीत होता है कि ये नेचर को संरक्षण करने के लिए संस्था बनी हुई है। तो आज इन्वायरमेंट और इकोलॉजी में हम IUCN की रेड लिस्ट के बारे में बात करने वाले हैं कि जो भी प्रजातियां पृथ्वी पर पाई जाती हैं, आखिर उन्होंने किस आधार पे उनका संरक्षण किया जाए, तो उसके लिए एक कैटेगरी बनाई गई है। अक्सर हम सामान्य व्यवहार की भाषा में बोलते हैं कि जो अमुक प्रजाति है वो विलुप्त हो गई या खत्म हो गई है, या फिर दिख रहा है, हम दो ही चीज हमें समझ में आता है, या तो वो मौजूद है या फिर नहीं है। लेकिन नहीं, प्रकृति के संरक्षण के सिद्धांत में जो IUCN ने जारी किया है रेड लिस्ट को, उसके आधार पे प्रजातियों को अलग-अलग जो कैटेगरी है उनके आधार पर बताया गया है कि उनकी स्थिति इस वर्तमान परिदृश्य में जो यहाँ का इकोसिस्टम है, उनका जो प्राकृतिक निवास है, उस आधार पे क्या स्थिति है उनकी, क्या वो किस रूप में मौजूद है। तो आइए इसी वीडियो के माध्यम से हम इस बात को समझने की कोशिश करते हैं। जैसा कि आपको एक यहाँ पे एक डायग्राम दिखाई दे रहा है, जिसके आधार पर आप समझ सकते हैं कि इसकी स्थिति को दर्शाया गया है, अर्थात इतनी कैटेगरी है इसमें आप देख रहे हो कि शॉर्ट में लिखा हुआ है। तो हम इसी रेड लिस्ट को समझने की कोशिश करेंगे कि आखिर जितनी प्रजातियां हैं उन्हें हम किस आधार पर विभाजन करते हैं संरक्षण को लेकर। जैसे आप देख सकते हो threaten, extinct in wild, near threatened. तो हमें समझना होगा कि आखिर IUCN किस आधार पर इनका विभाजन करती है और इसका मतलब क्या है। तो इसको हम बहुत ही सरल तरीके से समझने की कोशिश करते हैं। आइए, तो सबसे पहला जो है वो है विलुप्त, अर्थात ऐसी कोई भी प्रजाति जिसका कोई भी सदस्य जीवित नहीं बचा है उसे विलुप्त माना जाएगा, जिसको IUCN शॉर्ट में कहती है EX, यानी कि एक्सटेंट, विलुप्त हो चुका है। अर्थात कहने का मतलब यह है कि अब वो प्रजाति है ही नहीं इस पृथ्वी पे। जैसे कि हम डायनासोर की बात कर सकते हैं। जो दूसरा है वो है एक्सटेंट इन द वाइल्ड, जिसे शॉर्ट में EW कहा जाता है IUCN की वेबसाइट के अनुसार। इसका मतलब यह होता है कि जो वर्ण अर्थात उनके जो प्राकृतिक निवास है वहां से या तो पूर्णतः खत्म हो चुकी है या इनके जो भी कुछ सदस्य हैं उनको चिड़ियाघरों में या उनके जो मूल निवास है उनसे अलग किसी कृत्रिम निवास स्थान पर रखा गया है, अर्थात उनका संरक्षण किया जा रहा है। आप अक्सर ऐसा सुनते होंगे कि कुछ ऐसी प्रजातियां हैं जिनको उनकी प्रजातियों को बढ़ाने के लिए उनकी एक ही दो मतलब कह सकते हो बचे हुए हैं, उनके और इस चीज को बढ़ाने के लिए कृत्रिम गर्भाधान या चीजें चल रही है। तो एक जो दूसरा जो है स्थिति है।
तीसरा जो यहाँ पर मुख्य है वो है क्रिटिकली इंडेंजर्ड, यानी कि घोर संकटग्रस्त प्रजातियां जिनका ऊपर एक खतरा बना हुआ है कि इनका जो प्राकृतिक निवास इन प्रजातियों का आखिर इनके ऊपर विलुप्त होने का एक खतरा है, जो शिकार हो सकता है या उनका जो प्राकृतिक निवास है वो क्लाइमेट चेंज की वजह से बहुत से कारण हो सकते हैं, इस वजह से क्रिटिकली इंडेंजर्ड हो सकते हैं। तो इनको बचाने के लिए भी अलग-अलग तरीके का कार्यक्रम चलता है जो सरकारें चलाती हैं। इसके बाद है इंडेंजर्ड, अर्थात इनका जो प्राकृतिक निवास है इन प्रजातियों का, उनके ऊपर विलुप्त होने का खतरा बना हुआ था। विलुप्त नहीं है पर इनके ऊपर खतरा बना हुआ है। इससे पहले हमने क्या देखा कि घोर क्रिटिकली इंडेंजर्ड, इंडेंजर्ड, तो लगभग उसी के आसपास की स्थिति बनी हुई इन प्रजातियों के ऊपर। वल्नरेबल अर्थात असुरक्षित, इनका जो निवास स्थान है अर्थात ये बिल्कुल संकटग्रस्त हो जाने की संभावना बनी हुई है। ऐसी बहुत सी प्रजातियां हैं जिनके ऊपर यह खतरा मंडरा रहा है, वो असुरक्षित महसूस कर रहे हैं। आपके आसपास ऐसी बहुत सारी ऐसी प्रजातियां हैं जिनके ऊपर वल्नरेबल होने का खतरा मंडरा रहा है। अगला है नियर थ्रेटेंड, अर्थात संकट के निकट, अर्थात ऐसी प्रजातियां जो प्राकृतिक निवास में बहुत सारी दिक्कतों का उनका सामना करना पड़ रहा है, वो संकटग्रस्त है, उनको बचाने की जरूरत है, तो इन्हें कहा जाता है नियर थ्रेटेंड, जिसको एनटी के शॉर्ट फॉर्म में हम दर्शाते हैं। लिस्ट कंसर्न, अर्थात ऐसी जातियां, ऐसी प्रजातियां जिनकी संख्या बहुतायत में है और ये आसानी से अपने विस्तृत क्षेत्रों में पाई जाती हैं, तो इनके लिए हम एलसी अर्थात लिस्ट कंसर्न की बात करते हैं। अगला है डाटा डेफिशिएंट, अर्थात ऐसी प्रजातियां जिनके ऊपर बहुत ही कम खतरा है और उनकी संख्या इतनी ज्यादा है कि कहा जा सकता है उनके पास डाटा हमें पर्याप्त रूप में नहीं पता है क्योंकि उनकी संख्या बहुतायत में है। नॉट इवेल्युएटेड, अर्थात ऐसी प्रजातियां जो संरक्षण की स्थिति का, जो IUCN का जो अपना मापदंड है उसके आधार पर अभी तक इनका आकलन नहीं किया गया है, उसके आधार पर हम कह सकते हैं ये अनाकलित हिंदी में बोले अर्थात नॉन इवैक्यूएटेड। तो कहने का मतलब यह है कि IUCN जो रेड लिस्ट जारी करती है उस रेड लिस्ट में इतनी सारी कैटेगरी है जो आपको यहाँ पे दिखाई दे रहा है, जिसमें हम extinct, extinct in wild, critically endangered, endangered, vulnerable, near threatened, least concern, इतनी सारी कह सकते हैं कैटेगरी है जिसके आधार पर इन प्रजातियों का विभाजन किया जाता है संरक्षण को लेकर। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे जरूर बताएं। आगे भी मैं एनवायरनमेंट और इकोलॉजी को लेकर और भी तथ्यात्मक और महत्वपूर्ण जानकारियां आपके एग्जाम को लेकर साझा करूंगा। धन्यवाद।